बात आँखों की सुनो, बात आँखों की सुनो, दिल में उतर जाती है, जुबां का क्या है, कभी भी मुकर जाती है। जो कह सको वो कहो, जरिया चाहे जो भी हो, जिंदगी का क्या है, गुजरना है, गुजर जाती है। तो जरिया क्या हो, क्या एक छोटी सी स्माइली एक शेर को खा गई है।
पहली बात तो आपने बहुत अच्छा किया कि आपने जो शो शुरू किया उसी स्तर की कविता से शुरू किया जो इंटरनेट पे चल रही है आजकल। तो Munawwar Rana <laughs> बिल्कुल उसी स्तर की कविता थी जैसी चल रही है। आ, दरअसल पोर्टल बहुत खुल गए हैं, ट्वीट कोई भी कर सकता है, वो भी कर सकता है जो कुछ नहीं कर सकता है, और ज़्यादा दिन कर ले तो फिर कुछ भी नहीं कर सकता है। मतलब एक अकाउंट खुलाने के लिए आधार चाहिए, लेकिन एफबी अकाउंट खुलाने के लिए आप निराधार हों तो भी चलेगा काम। ऐसे समय में जो टिपिकल hindi poetry है और उर्दू की Shayari है, हिंदी की कविता है, वो सिंक कर रही है उस थॉट के साथ कि आपको तात्कालिकता चाहिए। जैसे Aaj Tak सबसे तेज तो Shayari भी सबसे तेज। पेशावर में हमला हो जाए तो शेर आपको तुरंत चिपकाना पड़ेगा कि रास्ते निहारती रही माएँ तमाम रात, बच्चे स्कूल से सीधे जन्नत चले गए। अगर गुलाम अली साहब का कंसर्ट खत्म हो जाए तो आपको तुरंत शेर चिपकाना पड़ेगा कि चाहत भी, मौसीकी भी, चरागा भी, रक्स भी, और तेरे राज में क्या-क्या हराम है, तो लोग समझ जाएँगे किसके लिए कहा जा रहा है। अगर शिक्षक दिवस के दिन ये आदेश दे दिया जाए कि तुम्हारे बच्चों को मेरी Shayari, मेरी, मेरा भाषण सुनना जरूरी है, उनके अटेंडेंस लगा के भेजिए, कल थी शिक्षा मंत्री आपके इस मंच पर, तो कवि को तुरंत कहना पड़ेगा कि नया निज़ाम, नया निज़ाम, नई बंदिशें, ऐलान नया, हम फकत लश्कर शाही के ही माफिक सोचें, साहिब वक्त ने यह हुक्म किया है जारी, अपने बच्चों से कहो मेरे मुताबिक सोचें। ये आपको तुरंत लगाना पड़ेगा, उसी वक्त लगाना पड़ेगा। तो ऐसे वक्त में Shayari सिंग करने की कोशिश कर रही है। उसमें मैं अमिश को कैडर, इस बात का बहुत, अ, शुक्रिया अदा करूँगा, ऐसे तमाम लोगों को, अन्नू भाई जो उस समय रेडियो पर कर रहे हैं, कि जो हमारी जनरेशन इंस्टेंट वाली है उसको इंस्टेंट चाहिए, फीलिंग में इंस्टेंट होता नहीं है। उदय प्रताप जी हमारे एक बड़े शायर हैं, उनका एक शेर है कि सब फैसले होते नहीं सिक्के उछाल के, ये दिल के मामले हैं जरा देखभाल के, और मोबाइलों के दौर के आशिक को क्या पता रखते थे कैसे खत पे कलेजा निकाल के। तो वो जो लिखने की, वो जो मोहब्बत का पहला खत लिखने की जो पेशेंस थी, मैं अभी पीछे, अ, बात कर रहा था तो मैं कह रहा था कि भाई हमको तो 11वीं क्लास में पहली बार वो दिखी, बीए की पहली साल तो इसी जद्दोजहद में बीत गई, 2 साल के इससे बोलना क्या है। और अभी तो यह है कि वो आती रही जाती रही, अपन प्यार समझ बैठे, एक दिन वो नहीं आई अपन रविवार समझ बैठे, काम खत्म हो गया।
तो वो जो लंबा पकने का वक्त था, चाहे कविता में हो, चाहे साहित्य में हो, चाहे पत्रकारिता में हो, ये भी कह सकते हैं। वो जो आप शाम को बहस करती हैं जिसमें अवध के नवाब मुर्गे लड़ाते हैं, एक एंकर बैठी रहती है, एक विषय के पक्ष में होते हैं, एक विषय के विपक्ष में होते हैं, एक एक्सपर्ट होते हैं दोनों को भड़काने वाला, और अंत में समझ में नहीं आता क्या हो रहा है। गरीबी की रेखा पे बहस शुरू होती है और रेखा की गरीबी पे खत्म हो जाती है। तो हमारी कविता भी उसी दौर से गुजर रही है, हमारी पोइट्री भी उसी दौर से गुजर रही है, और मुझे लगता है कि एक पूरी जनरेशन इसमें खप जाएगी। अमिश त्रिपाठी की, Kumar Vishwas की, नीलेश मिश्रा की, इन सब की जनरेशन इसमें चली जाएगी। और इसके आने बाद वाला जो शायर होगा वो अपने अंदर के सिंथेसिस को इतना अच्छा कर लेगा कि इधर उसको थॉट मिला, इधर चीजें मिली और सचमुच में उसके अंदर से कविता निकल के आएगी।
और इसीलिए तो Munawwar Rana साहब ने लिखा था ना वो आ, कि बादशाह को सिखाया है कलंदर होना, आप आसान समझते हैं मुनव्वर होना।
सप्लाई पर Munawwar होना।
आज की जनरेशन को Munawwar Rana क्या सिखाएंगे?
कुमार मायूस नहीं होना चाहिए। वो क़य्यूम नाशाद का एक शेर है कि अदब के नाम पर महफिल में चर्बी बेचने वालों, अभी वो लोग जिंदा हैं जो घी पहचान लेते हैं। तो जब शब्द कम पड़ने लगते हैं या शब्द हमारी घुट्टी में कम पिलाए जाते हैं तो हम कार्टूनों का या इस्माइली के सहारे मुस्कुराने की कोशिश करते हैं। या लखनऊ आप दाखिल होंगे तो लिखा रहता है मुस्कुराइए कि आप लखनऊ में हैं। तो जाहिर सी बात है जब आपको ये बताना पड़ जाए कि आपको मुस्कुराना है कि आप लखनऊ में आ रहे हैं, आप क्यों मुस्कुराएंगे? ना आपका वहाँ ठेका है, ना आपकी वहाँ ज़मीन है, ना आपके वहाँ, आप वहाँ के माफिया हैं, तो क्यों मुस्कुराएंगे? मुस्कुराने के लिए वो हालात होने चाहिए। आप देखें कि पहले शेर का सहारा इसलिए लिया जाता था कि माएँ जब दूध पिलाती थीं तो दूध के साथ अपने संस्कार भी बच्चों में डाल देती थीं। आज की माँ अपने बेटे से ये नहीं कह सकती है कि मैं तुम्हें अपने दूध की कसम देती हूँ कि देश पे कुर्बान हो जाओ, हो जाओ। वो कहती है मैं तुम्हें नेस्ले के दूध की कसम देती हूँ कि तुम देश पे कुर्बान हो जाओ। इस सूरत हाल में जाहिर सी बात है कि वफादारी तो बहुत मशकूक हो जाती है। मेरा ये कहने का मतलब है कि ये वक्त है, ये जो जैसे तुमने ये कहा कुमार के एक आ, आदमी जिसको पुरसा देना है, जिसके घर में कोई मर जाता है, आप वहाँ इस्माइली के जरिए कुछ नहीं दे सकते हैं, आप वहाँ शेर ही लिख करके भेजते हैं। जैसे पहले ज़माने में लिखा जाता था हमारे लड़कपन के ज़माने में, तो कि क्या ख़ता मुझसे हुई जो ख़त का आना बंद है, आप हैं मुझसे खफा या डाक खाना बंद है।
तुम अगर तुम अगर तैश में आकर मेरा खत फाड़ भी डालो, तुम्हारे पांव चूमेंगे मेरी तहरीर के टुकड़े।
बहुत अच्छे, काफी ऑटोबायोग्राफिकल, काफी ऑटोबायोग्राफिकल है।
इस तरह से लिखा जाता था कि, कि हाँ वो हाँ, हाँ। नहीं मतलब ये कि जवानी हम पे भी आई थी कुमार। हाँ तो
आपका तो खुद का शेर है कि जाने गजल तेरे मेरे प्यार की खुशबू, डरता हूं कहीं राय बरेली न चली जाए।
हाँ
तो आपने तो, आपने तो अंतर्देशीय प्रेम किया है।
नहीं, मैंने तो ये भी कहा है कि वो बेवफ, तू बेवफा है तो ले एक बुरी खबर सुन ले कि इंतजार मेरा दूसरा भी करता है। तू बेवफा है तो ले एक बुरी खबर सुन ले कि इंतजार मेरा दूसरा भी करता है, और हसीन लोगों से मिलने पे एतराज न कर, ये जुर्म वो है जो शादीशुदा भी करता है।
पर मेरे लिए तो ब्रेकिंग चला देते हैं ये।
नहीं तो हमने तो तुमसे ये परसों विधानसभा के मुशायरे में कहा था कि तुम्हें अहले सियासत ने कहीं का भी नहीं रखा, तुम्हें, तुम्हें अहले सियासत ने कहीं का भी नहीं रखा, हमारे साथ रहते तो सुखनवर हो गए होते।
बहुत अच्छे,
लेकिन Annu Kapoor जी, क्या ये अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है कि किसी को उन लाइनों पर भारी एक एक्सप्रेशन रहे? जैसे कहते थे ना कि आंखों की भाषा पढ़ी जाती थी, आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं है।
देखिए, देखिए ऐसा है कि, अ, यहाँ सब बहुत अच्छा कहने वाले लिखने वाले हैं। हिंदुस्तान में कहने वाले और लिखने वालों की कभी कमी नहीं रही, अच्छा सुनने वालों की हमेशा कमी रही है। अभी बात यह है कि एक कोई अच्छा सा शेर है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है, मीर उन नीम बाज आंखों में सारी मस्ती शराब की सी है। ये शेर हेमा मालिनी या मधुबाला के लिए तो उपयुक्त है, परंतु आज का नौजवान अगर बहन सनी लियोनी को देखेगा तो ये शेर कैसे कह सकता है?
बहुत अच्छे
आ-, आप समझ रहे हैं? उसके सामने समस्या है, बहुत बड़ी समस्या है। उसके जो जज्बात, उसकी भावनाएं जो जागृत हो रही हैं, वो शरीर के किसी और केंद्र बिंदु से उसका
अन्नू भाई। उसके लिए ये पढ़ देगा कि निगाह उठे तो सुबह हो, झुके तो शाम हो जाए, अगर तू मुस्कुरा भर दे तो कत्ले आम हो जाए, जरूरत ही नहीं तुझको मेरी बाहों में आने की, जो ख्वाबों में ही आ जाओ तो अपना काम हो जाए।
स्माइली की अपनी वैल्यू है, बिल्कुल वैल्यू है। समय परिवर्तन जीवन का नियम है, डेफिनेटली उस परिवर्तन को स्वीकार करना चाहिए। अगर परिवर्तन शुभ दिशा में हो तो बहुत अच्छा है, हर परिवर्तन तो प्रगति और विकास नहीं हो सकता है। तो स्माइली एक, एक झलक है और Shayari तो झांकी।
वाह,
इस झलक और झांकी में। और मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि अच्छे सुनने वाले अभी भी हैं, अभी नौजवानों की बात कर रहा हूं, आप भी शामिल हो जाओ, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं उसमें है। Facebook देखिए, Twitter देखिए, क्या-क्या शेर कहते हैं भाई, क्या-क्या मैसेजेस आते हैं, लेकिन वो वहां पे सिर्फ स्माइली नहीं चलती है। 18, 19, 20 साल का लड़का अभिव्यक्त करता है, किसी ना किसी शेर के साथ अभिव्यक्त करता है। कमाल कमाल की अभिव्यक्ति आती है, एक से एक कमाल कमाल की अभिव्यक्ति आती है। और ये अभिव्यक्ति जो है वो आ रही है नौजवानों से। मैं ये नहीं कह रहा कि वो, वो कॉलेज में पढ़वाने वाले प्रोफेसर हैं, कमाल की अभिव्यक्ति आ रही है। कहने लगे जी कोर्ट ने सलमान खान को छोड़ दिया, अच्छी बात है, अब आसाराम को भी छोड़ दो। कोर्ट ने सलमान खान को छोड़ दिया, अच्छी बात है, आसाराम को भी छोड़ दीजिए। 18 साल के लड़के ने मैसेज भेजा है मुझे, कोर्ट ने सलमान खान को छोड़ दिया, अच्छी बात है, आसाराम को भी छोड़ दीजिए, उनके चढ़ने से किसी की जान नहीं गई है। यहां पे उसने स्माइली का प्रयोग नहीं किया, पूरी झांकी दी है उसने। और ये तो मजाहिया बात है, थोड़ी सी विट और ह्यूमर के साथ है, परंतु सच्चाई ये है कि जब जब उसने अपने आप को एक्सप्रेस किया है तब तब उसे साहित्य की तरफ जाना पड़ा है, लिटरेचर की तरफ जाना पड़ा है। और नीरज जी ने एक बहुत अच्छी बात कही थी कि मनुष्य होना भाग्य की बात है, मनुष्य होना भाग्य की बात है, परंतु कलाकार होना सौभाग्य की बात है। पोइट्री की कमी नहीं है। आदरणीय मित्रों, मैं एक छोटा सा, अ, एक कहानी सुनाना चाहता हूं, अचानक जहन में आ गया, ऐसा तो सोच के आया नहीं था मैं, सोच के तो स्क्रिप्ट पढ़ते हैं, यहां तो आपके साथ फ्लो है। कि बाइबल में एक जिक्र है कि when Jesus reached to the seashore, sea turned into red wine. बहुत इस, इस दृष्टांत के ऊपर न जाने कितने स्कॉलर्स ने, हिस्टोरियंस ने, इंटेलेक्चुअल्स ने अपने अपने इंटरप्रिटेशन दिए हैं। पूरा वेटिकन, अगर आप में से बहुत सारे लोग गए होंगे, आप वेटिकन जब जाएंगे पूरा एक सेक्शन है जो जिसमें ये किताबें हैं, इंटरप्रेट किया है। When Jesus reached to the seashore, sea turned into red wine. बहुत सारे लोगों ने इस पर व्याख्या की है। आज से 150 साल पहले इंग्लैंड के एक स्कूल में टीचर ने अपने बच्चों को कहा, ये सुनाया, ये दृष्टांत, ये पैराबल सुनाया और कहा तुम्हारे मन में जो आ रहा है उसको बयान करो। एक बच्चे ने 5 मिनट के अंदर कॉपी वापस कर दी।
वो वापस कर दी, उसमें सिर्फ एक सेंटेंस लिखा हुआ था। मेहरबान दोस्तों, मैं बताना चाहता हूं, आप सब लोग बहुत पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं। अंग्रेजी शब्द का जो सी है वो स्त्रीलिंगी है, वो फेमिनिन जेंडर है। जैसे हमारे बहुत सारे लोगों से एक बार गलती हो गई थी, मजरूह साहब ने एक गाना लिखा था पवन दीवानी, तो पंडित भरत व्यास ने कहा कि, अ, पंडित जी ये गाना क्या लिख दिया आपने, पवन, पवन दीवानी नहीं हो सकता, पवन दीवाना होता है, पवन दीवाना होता है, पवन दीवानी नहीं होती। हवा दीवानी हो सकती है, सबा दीवानी हो सकती है, पवन दीवाना नहीं हो सकता। उसी तरह से इंग्लिश का sea, ocean is a masculine gender but sea is a feminine gender. Come back to the point. उस बच्चे ने वापस कर दी किताब, उसके टीचर ने उसकी आंसर बुक खोली, उसमें एक सेंटेंस लिखा हुआ था, मुलाहिजा फरमाइएगा। The sea saw her master, the sea saw her master and blushed. The sea saw her master and blushed. और मेरे मेहरबान दोस्तों, आज भी जीसस का वो parable, when Jesus Christ, the Savior, the Lord, reached to the seashore, sea turned into a red wine. आज भी इतनी अच्छी व्याख्या और कोई नहीं है। अब ये अलग बात है कि ये 12 साल का बच्चा आगे जाकर इंग्लिश का महाकवि बायरन कहलाता है।
इसमें
मैंने यही दृष्टांत बच्चों को सुनाया। They got so inspired, they got so motivated. So smiley की अपनी जगह है और साहित्य की अपनी जगह है। आप जो कहेंगे, अगर आज, आज के लोगों को डायरेक्ट माँगता है, भाई जल्दी बोल, इधर उधर की बात मत कर, इधर बोल, एकदम इधर डायरेक्ट आके बात लगनी चाहिए। वो बात आपके पास हुनर है, आपके पास विचार है, आपके पास अभिव्यक्ति है। वो अभिव्यक्ति नौजवान के पास टाइम नहीं है। हमारे पास बहुत टाइम था, गुल्ली डंडे वाले लोग हैं। अभी कहां बास गुल्ली डंडा, काहे का गुल्ली डंडा भाई, ये Facebook है और व्हाट्सएप है और Twitter है, इंस्टाग्राम है, इसके ऊपर सारा टाइम कट जाता है।
जो स्माइली की दुनिया है और टेक्नोलॉजी की नई दुनिया है, अनु भाई ने जितनी देर बोला उसके बाद मैं ये स्टेटमेंट जानबूझ के दे रहा हूँ। लिटरेचर में जहाँ से Munawwar Rana आते हैं और जहाँ का मैं एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ, उन्हीं का शेर पढ़ रहा हूँ कि खुद से चलकर नहीं ये तर्ज सुखन आया है, पाँव दाबे हैं बुजुर्गों के तो फन आया है। हमारे एक शायर हैं, अ, उनका एक शेर है कि ठहरी ठहरी सी तबीयत पे रवानी आई, फिर कोई याद मुझे बात पुरानी आई, इतनी आसानी से मिलती नहीं फन की दौलत, ढल गई उम्र तो गज़लों पे रवानी आई। तो लिटरेचर में और इस टेक्नोलॉजी में, इस इंस्टाग्राम में, इस Facebook में, इस Twitter में, जहां मुझे सौभाग्य है कि मैं 3 मिलियन लोग Facebook पे मेरे पास होते हैं, Twitter पे भी 1 मिलियन होते हैं, इसके बाद भी मैं महसूस करता हूं हमारे यहां हल्का फुल्का सुना लिखा जा सकता है, हल्का नहीं लिखा जा सकता, न सुना जा सकता। वहां हल्का भी सुना जाता है और हल्का भी लिखा जाता है। यह एक बारीक अंतर हमारे पास है।
अमीश चूंकि उस, उस मुकाम तक ले गए थे उस चर्चा को Annu Kapoor जी जी।
मैं श्वेता, मैं एक मिनट का मैं हाँ, इस बात को मैं आगे बढ़ाना चाहता हूँ कि असल में अगर हम वेलगरिटी से अगर हम ज़बान को या साहित्य को या बातचीत को ना बचा सकें तो हमारी जिम्मेदारी कमज़ोर पड़ती है। एक शेर है किसी का कि मौसम में तो खुनकी है, खुनकी ठंडक, मौसम में तो खुनकी है, आगे मर्जी उनकी है। तो यहाँ कुछ ऐसा वो चढ़ने उतरने का कोई काम नहीं करना पड़ रहा है, पूरी बात भी वाज़ेह हो जाती है।
बहुत अच्छे, वाह।
मौसम में तो खुनकी है, आगे मर्जी उनकी है। अभी पिछले दिनों लोग बहुत एसएमएस कर देते हैं, मैं बहुत आजिज़ आता हूँ, पढ़ने में दिक्कत होती है, जवाब देने में और दिक्कत होती है। तो अक्सर मैं फ़ोन करके कहता हूँ कि बदले में एसएमएस के हमें फ़ोन किया कर, बदले में एसएमएस के हमें फ़ोन किया कर, दुनिया किसी गूंगे से कहानी नहीं सुनती।
एसएमएस, वाह, बहुत अच्छे,
लेकिन सर अब उस बच्चे का जवाब आएगा, फोन करने का एक रुपया लगता है, व्हाट्सएप फ्री है।
नहीं तो असल में बम
व्हाट्सएप पे कॉलिंग भी फ्री है आजकल, उस पर कॉलिंग भी फ्री है, उसके वॉइस कॉल्स भी फ्री हो गए।
देखिए, मैं श्वेता मैं एक मिनट, श्वेता मैं एक मिनट, देखिए मोहब्बत बनियों का काम नहीं है।
अच्छा,
<laughs> बहुत अच्छे। इसको नहीं नहीं नहीं, इसको इसको इसको
ये आप कास्टिस्ट हो रहे हैं।
मैं ए, ए, एक मिनट,
राणा भाई ये कर दीजिए। मुनव्वर ये मुनव्वर ये कहना चाहते हैं मनोहर भाई कि मोहब्बत बनियों का काम नहीं है, वलियों का काम है।
वो तैमूर लंग ने जब ईरान पे कब्जा किया तो उसने कहा हाफिज को पकड़ लाओ। हाफिज एक शायर था, और जब वो कहेंगे जिस हालत में आना चाहे, जिंदा या मुर्दा, उसे लेकर आओ। वो आया और कहेंगे कि उसने तैमूर लंग ने पूछा, अच्छा तू ही वो शायर है जिसने अपनी मामूली सी महबूबा के गाल के तिल पर मेरा समरकंद बुखारा निशावर कर दिया? उसने क्या क्या करूं सरकार, इसी फजूल खर्ची की वजह से, अननेसेसरी एक्सपेंस की वजह से मेरा ये हाल है। तो बादशाह खुश हुआ, खुश हुआ और उसने उसको इनाम वापस किया। तो मोहब्बत में अगर आप फजूल खर्च नहीं है तो लड़की कहीं और जाएगी।
अब सबसे है इनफैक्ट ये सवाल मेरा कि सामने वाले को समझाना है, किसी किसी को भी समझाना है कि मैं तुमसे कहना क्या चाह रहा हूं, क्या एक दिल का निशान जो कि स्माइली में होता है वो भेज देना या एक छोटा सा शब्द भेज देना ज्यादा सरल नहीं हो जाता?
मैं बेटे एक, एक मैं समझ गया आपकी बात, मैं समझा, मैं आपको समझाता हूं।
जी,
अरे मैं आपसे उम्र में बहुत बड़ा हूं, मैं समझा सकता हूं।
अनुभव उम्र से।
ये ऐसा है कि हमें आम से बड़ा इश्क है। तो मेरा शेर बहुत मशहूर है कि इंसान के हाथों की बनाई नहीं खाते, हम आम के मौसम में मिठाई नहीं खाते। आप इस्माइली भेजिए, इसमें कैसे इस्माइली भेजेंगे?
मुझसे लखनऊ में किसी मीडिया वाले ने पूछा कि साहब कुछ लोग आम चूस के खाते हैं, कुछ लोग आम काट के खाते हैं। तो एक लखनवी थे, उन्होंने कहा जो देहात के लोग हैं वो आम चूस के खाते हैं, जो शहर के लोग हैं, पढ़े लिखे हैं, क्वालिफाइड हैं, वो आम काट के खाते हैं। मैंने कहा नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, जिन्होंने अम्मा का दूध पिया है वो चूस के खाते हैं, जिन्होंने डिब्बे का पिया है वो काट के खाते हैं। तो माफ, माफ कीजिएगा, इस जज्बे को दुनिया की कोई स्माइली बता ही नहीं पाएगी।
वाह।
इसको बताने के लिए आपको Munawwar Rana को ढूंढना पड़ेगा। जब Munawwar Rana मर जाएंगे तो उनकी यादों को ढूंढना पड़ेगा कि एक शायर ने ये मुझे बताया था। ये है Shayari, ये है स्माइली। तो स्माइली के साथ अगर आप Shayari नहीं रखेंगे तो स्माइली बहुत देर तक काम नहीं करेगी।
अच्छा, इसमें एक बात मैं और जोड़ देता हूं। आप तो कह रही हैं स्माइली, हमारी पूरी Shayari में उर्दू में और हिंदी में, जिसका मैं विद्यार्थी हूं, इतने दिन मैंने विश्वविद्यालय में पढ़ा और पढ़ाया, हमारे यहां तो खाली कागज भेज दिया जाए तो खाली कागज पढ़ लेते हैं। बिन जाने बिन ही पढ़े जानी मन की बात। उस लड़की ने अपने प्रियतम को, और, और आपके यहाँ तो गाना भी है, कोरे कागज पे लिख दे सलाम बाबू, वो जान जाएंगे पहचान जाएंगे, कैसे होती है सुबह से शाम बाबू, खत लिख दे सवरिया से नाम बाबू।
खत लिख दे संवरिया के नाम बाबू।
तो वो जो आप लिखकर भेज रहे हैं, खाली खत भेज दिया और एक कागज है। और सबसे अच्छा तो ये है कि एक, एक शेर हमारे यहाँ ये भी है कि आंसू से जो उसने तस्वीर बनाई है, उसी तस्वीर से वो समझ गई कि क्या लिखा गया है। तो स्माइली तो बाद का काम है। बेसिकली संकट आपके इमोशन पर है, आप इंस्टेंट में हैं, प्यार भी आपको चाहिए, धोया निचोड़ा हो गया, मतलब ये वाला प्र-, ये इंस्टेंट का संकट आपकी खबरों में भी है, अभी, अभी की खबर में है, आपके, आपकी पत्रकारिता में, आपके साहित्य में, आपकी राजनीति में है। लंबा जो दीर्घ अनुभव की राजनीति थी, जिसमें संस्मरण याद था, जिसमें उन्नीस सौ बासठ में क्या हुआ था, बावन में क्या हुआ था, उनको पता नहीं है। तो ये हमारे साथ भी संकट है, आमिष की चुनौती है, मेरी चुनौती है। मैं, अ, Munawwar Rana साहब को इसलिए नहीं कह रहा कि ये चुके हुए नहीं है, ये कर चुके हुए आदमी हैं, ये जो करना था वो कर चुके हैं, अब इस ट्रेडिशन को आगे ले जाना है। हम लोगों की चुनौती है कि हम लोग ऐसा लिखें, वो प्रोज में लिखें, मैं पोइट्री में लिखूं, कि एक स्माइली को हटाने का मन करे उस लड़के लड़की का। मैं पहली बार जब इनके साथ शारजाह गया था सर, तो मुझे बड़ा अच्छा संस्मरण याद है कि वहां एक पाकिस्तान के शायर मिले, तो उन्होंने मुझसे कहा कि आप Kumar Vishwas हैं? मैंने कहा जी। आप हमारे यहाँ भी काफी मकबूल हैं। मैंने कहा जी शुक्रिया। बोले पर आपसे एक शिकायत है। मैंने कहा वो तो उन्नीस सौ सैंतालीस से ही आपको शिकायत है हमसे। बोले नहीं नहीं, आपकी Shayari से भी शिकायत है। मैंने कहा जी बताइए। बोले ये जो आपने कोई दीवाना कहता लिखी है ये खारिज है, और खा काफी नीचे से निकाल कर लाए थे वो, खारिज है, मतलब मैं दूर हट गया, पता नहीं क्या निकाले ये। तो बोले कि भाई देखिए, मैंने कहा जी समझ में नहीं आया। बोले ये उर्दू के कायदे से खारिज है, उर्दू के कायदे में पागल बादल और दिल का काफिया नहीं मिलता। तो मैंने कहा साहब देखिए हमने हिंदी में लिखा था, जब स्विमिंग पूल हमारे तो चड्डी बनियान आपके क्यों?
तो आप न मिले काफिया, हाँ नहीं मिला काफिया, पागल का बादल का दिल। हमने प्रोग्राम में पढ़ना शुरू किया, पांच हजार लोग थे, Munawwar Rana साहब भी थे, ढाई हजार पाकिस्तानी थे, ढाई हजार हिंदुस्तानी थे। मैंने पहला मिसरा पढ़ा, कोई दीवाना कहता है कोई पाक, लड़कों ने गाना शुरू कर दिया दोनों तरफ के। तो मैंने पीछे मुड़कर शायर को आंख मारी, मैंने कहा मिल गया कि और मिला हूं काफिया। तो बेसिकली आप वो लिखिए, आमिष त्रिपाठी को आप इग्नोर करते रहिए, कहते रहिए कि ये इनको बुकर नहीं मिल सकता, इनको फला नहीं मिल सकता। हमको तो खैर एकेडमी मिलना ही नहीं जो हम लौटाएं इनकी तरह, किसी की भी सरकार आ जाए ना अपनी देगी, हमें मिलना ही नहीं है, हमारा क्या होना है, ना पद्मश्री मिलना हमको। लेकिन हमको वो मिलना चाहिए कि एक स्माइली भेजती हुई लड़की, एक स्माइली भेजता हुआ लड़का उस स्माइली को हटाकर मेरे शेर को रख सके और मेरे शेर को वहां पहुंचा सके।
वाह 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 वाह।
यही आने वाले कल की ताकत।
और अब ऑनलाइन Shayari की मौजूदगी भी लगता है कि इस चीज़ की तस्दीक करती है, क्योंकि अब उतने ही फॉलोअर्स हमें इस तरह की शायरीज के हैंडल्स के भी मिलते हैं और युवाओं में बहुत मिलते हैं हमें।
हाँ बिल्कुल। और देखिए, हर, मैं फिर से वही बात दोहराऊंगा जो आप जो कह रहे हैं, हर पीढ़ी की अलग अलग नज़रिया होता है, अ, और हर अ, मतलब रीजन्स का भी अलग अलग होता है। कुछ लोगों को बुरा लगेगा कि भाई लोग शेक्सपियर को नहीं समझ रहे हैं, मुझे बुरा लगेगा कि लोग कालिदास को नहीं समझ रहे हैं, तिरुवल्लुवर को नहीं समझ रहे हैं। हर एक का नज़रिया अलग अलग होता है, किसी पे थोपा नहीं जाना चाहिए। और, और किताब या कहानी अच्छी है या ना, या ना अच्छी है, वो तो वक्त का तकाजा बजाएगा। मतलब बीस साल बाद, तीस साल बाद अगर किताब जिंदा है तो मतलब अच्छी है, किताब नहीं है तो।
नहीं, नहीं, वो, वो जो आज का विषय है वो ये नहीं है कि वो एक्रीडेशन किससे मिल रहा है। आज तो पुरस्कार का मसला ही नहीं है।
और
बीस आदमी तय करते हैं, तीस आदमी तय करते हैं, वो तय करते हैं, चाहे सरकारी हो चाहे गैर सरकारी हो।
नहीं, और
ज्ञान की ओर से पीठ करे बैठे हैं, ज्ञान पीठ मिल गया, वो तो हो जाता है।
सर माजरत चाहूंगा, मैं ये कहना चा-,
लेकिन आप, आप, आपको जनता में जो रहना है, आपको लोगों में जो रहना है, आपको लोगों की स्मृति में जो रहना है, वो तभी हो पाएगा जब आप उनकी भाषा का तर्जुमा करें। भवानी प्रसाद मिश्र ने कहा, जिस तरह हम सोचते हैं उस तरह तू लिख और उसके बाद ही हमसे बड़ा तू देख। मां मेरी जो है वो Munawwar Rana से नहीं मिली थी, लेकिन मैं अपनी मां के लिए सबसे छोटा बेटा होने के नाते यही शेर सोचता था कि किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में मां आई। ये Munawwar Rana का शेर है, मैं ऐसे ही गुनगुनाता था। तो जितने छोटे बच्चे हैं जिनके बड़े भाई लड़ते रहते, मेरा भाई लड़ता रहता था मेरी माँ से कि आप इसको ज्यादा ध्यान करती हो, इसको ज्यादा प्यार करती हो, सबसे छोटा था। तो मुझे हर बार वो शेर याद आता था, मैं तो नहीं जानता था Munawwar Rana को। यानी कि मैं इंजीनियरिंग का स्टूडेंट, मैं ऑर्कुट में जाने वाला, अंग्रेजी हिंदी बोलने वाला आदमी एक शेर के साथ सफर कर रहा था, क्योंकि वो शेर मुझे परिभाषित कर रहा था, क्योंकि मुझे वो ट्रांसलेट कर रहा था। तो आमिष त्रिपाठी अगर लिख रहे हैं, Munawwar Rana अगर आप लिख रहे हैं, अब अनु भाई अगर टीवी उस पर रेडियो पर गानों के बारे में बोल रहे हैं, जिस संगीतकार गणेश के बारे में ये बोल रहे थे, उस गणेश के बारे में डीपीएस में पढ़ने वाली मेरी बेटी भी सुन रही है ना। अब अगर ये ऐसी भाषा में बोल रहे हैं जो उसकी समझ में ही नहीं आ रहा। अब जैसे हमारे हिंदी के, वो हाशिए के मतलब मुख्य धारा के कवि हैं, उनकी कविता क्या होती है?
तो फिर फायदा क्या है?
सूरज ने चांद से कहा कि गिलहरी छोटी और धरती उदास हो गई, कविता खत्म।
अब इस पर उन्हें पुरस्कार मिल जाता है, इसी पर उनकी सेमिनार हो जाती हैं, इसी में वो पाठ्यक्रम में पढ़ा दिए जाते हैं। और चूंकि हम पर तालियां बजती हैं, चूंकि हमारे शो में सीटी बजती हैं, चूंकि हमारी कविता पर लोग नाचने लगते हैं या उसे स्माइली में भेज देते हैं, तो वो कहते हैं ये तो खारिज हैं, वक्त से खारिज हैं। तो ठीक है भैया, वक्त फैसला कर देगा। तुलसीदास को भी चित्रकूट जाना पड़ा था, हम भी चित्रकूट चले जाएंगे थोड़े दिन के लिए, आप बता देगा समय कभी ना कभी।
एक बात और वापस इसी बात को एंडोर्स करना चाह रहे हैं कि आ, हमारी Shayari, हमारा साहित्य और ये जो नया दौर है वो कंपार्टमेंटलाइज ना करके एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हों तो ज़्यादा आसान रहेगा, वो अच्छी तरह समझ जाएंगे। उनको बहुत emotionally you have to stimulate them, emotionally बात करो और कोई स्ट्रॉन्ग वेरी पावरफुल बात दे विल अंडरस्टैंड.
वही
वसीम बरेलवी का शेर है, कौन सी बात कहाँ कैसे कही जाती है, ये सलीका हो तो हर बात सुनी जाती है।
हर बात बोलिए। और आप बस दिल से बात करें, जिनको समझना है समझ लेंगे, जिनको नहीं समझना है ना समझे। आप अपने दिल से साफ से बात करिए, बस साफ दिल से बोलिए, मेरा वही मानना है
और जहां तक मैं एक बात में कंक्लूड करना चाहूंगा, जहां तक हमारे नौजवान हैं, हमारे नौजवानों के ऊपर डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये as a as a humble son of mother India मैं बोल रहा हूं, क्योंकि हमें सबको मालूम है कि अंग्रेजी के बिना सर्वाइवल संभव नहीं है। अगर जिंदगी में तरक्की करनी है, आपको आगे बढ़ना है, आप माने या ना माने, वाइट सुप्रीमेसी तो है, बराक ओबामा तो बराक ओबामा है, उसकी कंट्री तो उसकी कंट्री है, आप कुछ नहीं कर सकते।
नहीं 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 नहीं, वो बराक है, बराक।
ठीक है सर। तो हमारे बच्चों के ऊपर डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उन्हें अंग्रेजी ऐसी सीखनी है कि ऑक्सफोर्ड हार्वर्ड में उनकी अंग्रेजी सीखी जाए, लेकिन घर में जब जाएं तो अपनी भाषा बोलें, पंजाबी च गल करें, तो हरियाणा की भाषा बोलें, मराठी बोलें, बंगाली बोलें, अपनी इंडिविजुअलिटी नहीं खोएं, क्योंकि इफ जीब्राज, अगर जीब्रा जो जानवर है उसके, उसके शरीर पर से if zebras they lose their stripes, तो जीब्रा, टट्टू, खच्चर और गधे में कोई फर्क नहीं रह जाएगा।
देखिए ज़्यादा मैं एक बात देखिए, असल में अनु भाई थोड़ा सा हम में आप में इख्तलाफ ये होगा कि अंग्रेज़ी तो हम सिखा ही रहे हैं, इतनी सिखाते हैं कि जब बच्चा आठ महीने का होता है माँ के पेट में तभी उसको दाखिला करवा देते हैं, दो साल में उसको पढ़ने के लिए भेज देते हैं, रात दिन उसको कहते हैं तुम्हें कंपटीशन करना है, फिर उसको अमेरिका भेज देते हैं कि पूरे मोहल्ले के लड़के अमेरिका में हैं, तुम यहाँ क्या कर रहे हो। अपनी बेटी के लिए भी हम ढूंढते हैं कि दामाद अमेरिका से लाएंगे। नतीजे के तौर पे हम सबको तो अमेरिका भेज देते हैं और हमारी डेड बॉडी नगर पालिका वाले उठाकर शमशान घाट में ले जाते हैं। हमें बच्चों को सिखाना होगा, अंग्रेजी तो हम सिखा ही रहे हैं, जिंदगी के मुकाबले के लिए उनको हम तैयार कर रहे हैं, लेकिन हम, हम अपनी बेटियों को ये नहीं बता रहे हैं कि बेटा कम से कम कोई बच्चा पैदा हो तो उसको कम से कम सात दिन अपने, अपना दूध पिला दो, ये सिखाना बहुत जरूरी है।
नहीं नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि आपको सिखाना है, ये, ये, ये आपको बड़े तरकीब से सिखाना पड़ेगा।
एक्चुअली। लेकिन, लेकिन
The moment you start imposing, वो रिवोल्ट करेगा, और रिवोल्ट करने में आपकी एज ए पेरेंट, मेरी एज ए पेरेंट सारी एनर्जी सिर्फ उसको पैसिफाई करने में चली जाएगी। इसलिए बहुत ही, बहुत ही, महाराष्ट्र में एक कहावत है, शाणपत्ती करू नका, घाबरू नका, बड़े प्यार से सटकाना पड़ेगी अपनी बात।
येड़ा बन के पेड़ा खा।
नहीं नहीं, ये सही कह रहे हैं, इसके कारण है, देखिए भाषा आपकी ना संस्कृति को वाहन करती है, उसका व्हीकल है। जैसे आ, मैंने बचपन में पढ़ा राधा और कृष्ण के बीच प्रेम प्रकट हुआ, तो मेरे पिताजी प्रोफेसर थे, तो मैंने उनसे पूछा प्रकट क्यों हुआ, पाँच छह साल का था, तो उन्होंने कहा कि प्रेम ईश्वर है, वो पैदा नहीं होता, वो प्रकट होता है। ये भाषा ने सिखाया कि प्रेम ईश्वर है। फिर मैंने नाइन्थ में मिल्स बून के उपन्यास पढ़े, उसमें लिखा था पीटर फॉल इन लव, तो मैंने कहा ये गिर क्यों गया, जब ये प्रेम ही कर रहा है तो गिरा क्यों? फिर मैंने उनकी जब इंग्लिश की फिल्में देखी तब मुझे पता चला कि उनके यहाँ प्रेम गिरी हुई हरकतों से शुरू होता है, इसलिए गिर गया वो नीचे। तो भाषा जो है, भाषा आपको आपकी संस्कृति भी बताती है, आपकी कल्चर भी बताती चलती है।
देखिए, नहीं, भाषा इसलिए भी ज़रूरी है। आप देखें, हम शायर या कवि जो हैं, हमारी पहली और आखिरी जो जिम्मेदारी है वो भाषा सिखाने की है। मेरे बेटे ने मेरे पोते को, जिसको अक्सर मैं लिखता हूँ राइटअप में, कि मेरे घर में मेरे बराबर मेरी उम्र का सिर्फ मेरा पोता है, इसलिए कि घर में मेरी बात कोई नहीं मानता है जैसे मेरे पोते की बात नहीं मानता है। जब मैं रोता हूँ तो लोग सब मानने लगते हैं, बच्चा रोता है तो सब मानने लगते हैं। एक दिन मेरे बेटे ने उसको बहुत मारा पीटा, मेरी पत्नी ने आगे कहा देखो बहुत मारा है उसने। मैं बेटे के पास गया और मैंने देखी ये है ज़बान Shayari सिखाने की। मैंने उससे कहा देखो बेटे, अगर हमको माँ बाप को घर से निकालना है तो कोई और दूसरा बहाना तलाश कर लो, तुम जानते हो कि पोते से हम इश्क करते हैं, इसको मारा मत करो। मैं चला आया, आधे घंटे के बाद मेरा बेटा आया, मुझसे लिपट के रोने लगा और कहने लगा पापा I am sorry. इससे ज़्यादा तरीके से और क्या सिखाया जा सकता है।
सही बात है, सही बात है। और इसीलिए लगता है जैसे कि ये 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 थोपने न थोपने की बात नहीं बल्कि आकर्षित करने की बात करें Munawwar Rana साहब, आपसे आपकी जुबान में आपकी Shayari हम सुनना चाहेंगे, क्योंकि जिक्र यहां पर बहुत सारा हो गया है, लेकिन आपसे सुनना चाहते हैं सब।
उस ज़माने में जब मैं कलकत्ते में रहता था तो हमारे एक बंगाली दोस्त थे, वो कहते थे कि जब हमारा बंगला साहित्य अंग्रेज़ों से पंजे लड़ा रहा था तो तुम्हारी उर्दू गज़ल वेशिया के कोठे से उतर रही थी। मुझे ये बात कहीं तकलीफ पहुंचाती, लेकिन मैं सोचता कि हाँ, हमारे यहाँ ऐसी Shayari बहुत हो गई है, दुपट्टे को आगे से दोहरा न ओढ़ो, नमूदार चीज़ें छुपाने से हासिल, आज हंसने में वो सब दांत तुम्हारे देखे, यानी एक बुर्ज में बत्तीस सितारे देखे। हाउएवर, तो मैंने सोचा माँ पे शेर कहे जाए। लोगों ने कहा साहब गज़ल के माने महबूब से बातें करना है। मैंने कहा अगर एक मामूली सूरज शक्ल की औरत मेरी महबूबा हो सकती है तो मेरी माँ मेरी महबूब क्यों नहीं हो सकती। तो मैंने बहरहाल मैंने शेर कहे, मैं कुछ शेर मैं अर्ज कर रहा हूँ। जैसा एक शेर अभी इन्होंने सुनाया कि किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई। एक मतलब यह है कि आए अंधेरे देख ले मुंह तेरा काला हो गया, माँ ने आंखें खोल दी घर में उजाला हो गया।
इस तरह मेरे गुनाहों को वो धो देती है, माँ बहुत गुस्से में होती है तो रो देती है। इस जमाने में किसी ने हमें शेर सुनाया था कि बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, उठाया गोद में माँ ने तब आसमान छुआ, उठाया गोद में माँ ने तब आसमान छुआ।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।